आपका पहला सवाल है, किस जानवर का सिर काटने पर भी जिंदा रहता है? आपके ऑप्शन है ए तितली, बी कॉकरोच, सी मधुमक्खी, डी मोर। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन बी कॉकरोच। आपका दूसरा सवाल है, किस जानवर का खून नीला होता है? ए बाघ, बी ऑक्टोपस, सी मोर, डी कबूतर। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन बी ऑक्टोपस। आपका तीसरा सवाल है, संसार की पहली नोट किस देश में बनी थी? आपके ऑप्शन है A America, B Bharat, C चीन, डी जापान। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन सी चीन। आपका चौथा सवाल है, किस देश के लोग कुत्ते का दूध पीते हैं? आपके ऑप्शन है ए पाकिस्तान, बी चीन देश, सी मोनो देश, डी ईरान देश। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन सी मोनो देश। आपका पांचवा सवाल है, कबड्डी खेल में कितने खिलाड़ी होते हैं? आपके ऑप्शन है ए सात खिलाड़ी, बी छह खिलाड़ी, सी आठ खिलाड़ी, डी दस खिलाड़ी। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन ए सात खिलाड़ी। आपका छठा सवाल है, सबसे ज्यादा किस देश में झील पाई जाती है? आपके ऑप्शन है A Japan, B Bharat, C Canada, D चीन। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन सी कनाडा। आपका सातवां सवाल है, कौन सी मछली का पेट सर में होता है? आपके ऑप्शन है A डॉल्फिन, बी व्हेल, सी झींगा, डी रानी।
आपका सही जवाब होगा ऑप्शन सी झींगा। आपका आठवां सवाल है, सबसे ज्यादा अंडा देने वाली पक्षी कौन सी है? आपके ऑप्शन है ए कोयल पक्षी, बी तोता पक्षी, सी कबूतर पक्षी, डी फिलू पक्षी। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन डी फिलू पक्षी। आपका नौवां सवाल है, किस देश में दो बच्चे से ज्यादा पैदा करने पर सजा मिलती है? आपके ऑप्शन है ए भारत में, बी भूटान में, सी चीन में, डी उत्तर कोरिया में। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन डी उत्तर कोरिया में। आपका दसवां सवाल है, अंग्रेज सबसे पहले भारत कब आए थे? ए 20 मार्च चौदह सौ अट्ठानवे, बी 20 अगस्त चौदह सौ अट्ठानवे, सी 20 मई चौदह सौ अट्ठानवे, डी 20 अप्रैल चौदह सौ अट्ठानवे। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन सी 20 मई चौदह सौ अट्ठानवे। आपका ग्यारहवां सवाल है, किस देश में सबसे ज्यादा लोग बेरोजगार घूमते हैं? आपके ऑप्शन है ए चीन में, बी अमेरिका में, सी भारत में, डी नेपाल में। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन सी भारत में। आपका बारहवां सवाल है, भारत में सबसे ज्यादा विद्यालय किस राज्य में है? आपके ऑप्शन है ए उत्तर प्रदेश में, बी गोवा में, सी महाराष्ट्र में, डी बिहार में। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन डी बिहार में। आपका तेरहवां सवाल है, चूहा एक साल में कितने बच्चे को पैदा कर सकता है? आपके ऑप्शन है ए एक हजार बच्चे को, बी दो सौ बच्चे को, सी पाँच सौ बच्चे को, डी एक सौ बच्चे को।
आपका सही जवाब होगा ऑप्शन डी 100 बच्चे को। आपका सवाल नंबर चौदह है, किस देश के लोग सबसे ज्यादा पिज्जा खाते हैं? आपके ऑप्शन है ए भारत देश के लोग, बी अमेरिका देश के लोग, सी रूस देश के लोग, डी जापान देश के लोग। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन बी अमेरिका देश के लोग। आपका पंद्रहवां सवाल है, किस राज्य में सबसे अधिक मात्रा में पशु हैं? आपके ऑप्शन है ए पंजाब में, बी मध्य प्रदेश में, सी हरियाणा में, डी महाराष्ट्र में। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन बी मध्य प्रदेश में।